नमस्कार दोस्तों, कैसा रहा budget, मजा आया कि नहीं आया? पहले ही बताओ कितने लोगों ने कल की वीडियो देखी थी, सच बताना। आप क्या बताओगे, मेरे पास नंबर है 900 से ज्यादा, हजार लोगों से ज्यादा लोगों ने वीडियो को नहीं देखा है। कोई बात नहीं, फर्क नहीं पड़ता, 900 लोगों ने देखा उनको तो कुछ मिला होगा। पिछले कितने दिन से कह रहा हूं कि क्या हो सकता है budget, कैसा हो सकता है। कल का हमारा अनुमान क्या था? कल हमने क्लियरली एक अनुमान लगाया था, कल आपको लिख के भी दिया था कि budget इंफ्रा के ऊपर रहेगा, budget रियलिटी के ऊपर रहेगा, budget ग्रीन एनर्जी के ऊपर रहेगा, budget ड्रोन स्पेसिफिकली आपको कहा था ड्रोन के ऊपर रहेगा। लोग कह रहे हैं कि ये कर दिया वो कर दिया, अरे क्या कर दिया, कितना बढ़िया budget बनाया है, मतलब देश के लिए budget बना है। मैं हमेशा से, सरकारें कोई भी रहती हूँ, budget का हमेशा से मैं welcome करता हूँ कैसा भी हो, क्योंकि वो देश के लिए budget होता है। यहाँ पे भी हम मेक इन इंडिया और मेड इन इंडिया की बात कर रहे हैं। बहुत सारी ऐसी चीजों को रोक लगा दी गई है जिससे जो घर में पैदा होने वाली चीजें हैं उनके ऊपर बढ़ावा दिया जा सके। मतलब मेड इन इंडिया के ऊपर, मेक इन इंडिया के ऊपर फोकस रहा, शानदार budget रहा। और गाइस आपको पता होगा, नहीं पता तो आईना सामने है, जो हाथ कंगन को आरसी का, पढ़े लिखे को फारसी का। चलिए देखते हैं हमारे सामने निफ्टी मेटल चार परसेंट, साढ़े चार परसेंट चला। याद है एक स्टॉक आपको दिया था कुछ दिन पहले कि निफ्टी का क्या बॉटम बन रहा है, is it the bottom of the Nifty and bank Nifty, and उस पे लिखा था एक word S A I L, ninety four rupees पे स्टील अथॉरिटी आपको दिया था। आज स्टील अथॉरिटी ने 103 से ऊपर का दम लगा दिया। क्या चाहिए गाइस आपको? बॉटम पे चीजें पिक करने सिखा रहा हूं आपको, बॉटम पे चीजें पिक करके दे रहा हूं आपको। जो क्लासेस है, क्लासेस में आपको बॉटम पिकिंग सिखाता हूं, जहां बॉटम पिकिंग सब मना करते हैं, बॉटम फिशिंग नहीं हो सकती, हम बॉटम फिशिंग ही करते हैं, है ना। तो यहां पे मेटल इंडेक्स मैंने आपको कहा था हमारी कंट्री की ग्रोथ बिना इंफ्रा की नहीं हो सकती, और इंफ्रा के साथ मेटल चोली दामन का रिश्ता दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। इन मेटल 4.49% बढ़ा, रियलिटी कल भी 3% भागा था, आज भी 2% के आसपास भागा है। आईटी का भी मैंने आपको कहा था 34,000 पे आपको बोल दिया था बॉटम बन गया है, 35,371 के आसपास निफ्टी आईटी बंद हुई है। इंफ्रा 1% बंद हुआ। एफएमसीजी, जी हाँ, सरकार ने कंजम्पशन के ऊपर बात की, कंज्यूमर स्पेंडिंग के ऊपर बात की, तो ऑफकोर्स एफएमसीजी तो बढ़ना ही है, है ना। फार्मा के ऊपर मैंने आपको कहा था कि हेल्थ एंड हाइजीन के ऊपर बात हो सकती है, फार्मा सेक्टर भी बड़ा, स्पेसिफिक स्पेसिफिक कंपनीज के ऊपर बहुत अच्छा रिजल्ट आ सकता है। केमिकल सेक्टर की बात की, केमिकल सेक्टर के ऊपर लेटेस्ट वीडियो आपको बना के दिया। गाइस आपको पिछले एक हफ्ते में ऐसी ऐसी इंफॉर्मेशन आपको दी है मैंने जो कहीं ना कहीं इस budget से मैच कर रही हैं, और इससे ज्यादा आप मुझसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं। गाइस मजा आ गया नहीं आ गया ये बताइए, किस किस को मजा आया? अगर मजा आया तो पहले वीडियो को लाइक कीजिए, उसके बाद वीडियो में आगे बढ़िए। ये आपका धर्म बनता है और आपका कर्म बनता है मुझे मोटिवेट करने हैं, क्योंकि मैं आपको मोटिवेट करने के लिए क्या नहीं करता। गाइस आपका एक सिर्फ लाइक मुझे मोटिवेट कर सकता है। कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स मुझे मोटिवेट करते हैं, एक एक कमेंट्स को पर्सनली रीड करता हूं। और गाइस अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर दीजिए ताकि हम और आप डेली मिल सके किसी न किसी इंफॉर्मेशन के साथ में, किसी न किसी वीडियो के साथ में। और अगर आपने मुझे टेलीग्राम पे और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो उसके सोशल मीडिया लिंक्स मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, जाके मुझे फॉलो कीजिए, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आने वाले हैं। अब मेरा सोशल मीडिया या मेरा आपसे मिलने का तरीका चेंज हो रहा है गाइस।
आप ही की वजह से, आप ही के लिए। चलिए गाइस, स्टील अथॉरिटी को देख लेते हैं। स्टील अथॉरिटी में क्या हुआ? स्टील अथॉरिटी आपको 94 रुपीस के आसपास में मैंने दिया था और यहाँ पे स्टील अथॉरिटी की अगर बात की जाए, कहाँ है हमारा steel authority? This is the steel authority share guys, look at this. This was the price where I gave you 94 rupees का लो था। उसके बाद से स्टील अथॉरिटी चलता ही चला जा रहा है। और यहाँ पे अब आपको क्या समझ में आता है, क्या समझ में आता है स्टील अथॉरिटी? स्टील अथॉरिटी ने एक अच्छा खासा बैरियर ब्रेक करने वाला है और यहाँ पे स्टील अथॉरिटी मेरे हिसाब से चलने वाला है पहले एक सौ बारह रुपए के लिए और एक सौ बारह तेरह रुपए के जोन को अगर क्रॉस करेगा फिर हमारा नेक्स्ट हर्डल आएगा एक सौ बाईस से एक सौ तेईस रुपए के आसपास का, और वो क्रॉस करने के बाद में हम एक सौ चौवालीस रुपए के लिए चलेंगे और साल का टारगेट 185 का। स्टील सेक्टर को लेकर भी गवर्नमेंट ने स्पेशली इस बजट में कहा है और बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव हूं मैं मेटल सेक्टर को लेकर। तो गाइस अगर आपने मिस किया है रैली को, टफ लक। और एक और शेयर आपको बता रखा है मैंने इन दिनों में, एक और share, tell me please type out कीजिए किस एक और शेयर की बात की है मैंने। एन बी सी सी, नजर बना के रखिए कहीं आंखों से और हाथों से छूट ना जाए। चलिए अब वीडियो आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं बाजार कैसा लग रहा है। गाइस ये हम देखने की कोशिश करें तो यहीं से बाजार ने एक यू टर्न मार दिया। ये एग्जैक्ट पॉइंट था जहां मैंने आपको पिछली तीन वीडियो में मार्क करके दिखाया। किसी भी चैनल पे आपको ऐसी वीडियो नहीं मिलेगी गाइस। दोस्तों मैं शेयर करना मत भूलिएगा इस वीडियो को प्लीज, ताकि सबको पता लगे कंक्रीट इंफॉर्मेशन कहां पे मिलती है गाइस। आज बहुत ही सुपर एक्साइटेड हूं, सुपर पफ्ड अप हूं, चार्ज अप हूं, ताकि आपके लिए कुछ नया देखने की कोशिश कर सकूं। यहां पे इस कैंडल को देखने की कोशिश कीजिएगा guys. This is a bullish candle. I hope आपको समझ में आता होगा। जब हम आइसक्रीम खाते हैं नीचे डंडी होती है, ऊपर में बॉडी होती है, तो नीचे की डंडी अगर ज्यादा बड़ी हो तो ज्यादा बड़ी बुलिशनेस। ये देखिए बाजार ने यहां तक आई मारा और नीचे पूरा का पूरा पुल बैक, मतलब निफ्टी 17,245 के आसपास का लो लगाया था, उसके बाद 17,622 तक का पुल बैक आया और 17,604 के आसपास में बंद होने में कामयाब हुई। क्या शानदार क्लोजिंग बाजार की आज हुई गाइस। तो this is the power of good financial budget. बहुत ही शानदार मेरे हिसाब से बजट रहा। चलिए देखते हैं कि मेटल में क्या हुआ। ये मेटल आपको दे रहा था और मेटल आपके सामने रख रहा हूं guys. Look at this metal, look at this powerful candle. What do you think? क्या लगता है आपको ये बाइंग नहीं है? This is super buying. और ये एरिया जैसे ही ब्रेक होगा guys, we are heading towards a new high in the metal. देखिए ये बॉटम आपको मैंने फैच करके दिया था। And if you talking about IT, IT में हमने बात की थी गाइस, इससे ज्यादा क्या चाहिए आपको? Look at this IT, let us see what IT is doing for us. देखिए आईटी में भी एक bullish hammer, this is called as bullish hammer, मतलब तेज हथौड़ा, बाजार को बड़ा तेज हथौड़ा पड़ा आईटी में भी। आईटी में भी एक पुल बैक हो गया क्योंकि हम डिजिटल की बात कर रहे हैं और आईटी कंपनीज के लिए सरकार ने एक इनडायरेक्ट हिंट दिया है। सरकार ने कहा हम डिजिटल रूपी बनाने जा रहे हैं, तो डिजिटल रूपी बनाने जाएंगे तो आईटी सेक्टर उसमें अछूता नहीं रहेगा, उसके डायरेक्ट टच में रहेगा। क्रिप्टो करेंसीज के ऊपर में सरकार ने टैक्स लगाया थर्टी परसेंट उनके गेन्स के ऊपर। मतलब क्या हुआ, एक किस्म से क्रिप्टो करेंसीज को लीगल कर दिया गया है। तो अगर क्रिप्टो करेंसीज लीगल है, खुल के ट्रेड कीजिए, फिर तकलीफ क्या है? जो गेन वहां से कमाएंगे वहां से आपको तीस परसेंट टैक्स सरकार को देना होगा, ठीक है ना। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर सरकार ने बात की, तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी कौन क्रिएट करेगा आपके लिए? आईटी इंडस्ट्री। आईटी इंडस्ट्री के अलावा कौन ब्लॉकचेन पे काम कर सकता है? तो यहां पे जब हम डिजिटल रुपी की बात कर रहे हैं, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, तो IT is the next reviving sector. और यूएस में अगर तेजी आती है तो आईटी सेक्टर में तेजी आएगी ही आएगी, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा। और गाइस अगर हम रियलिटी की बात करें तो रियलिटी के सेक्टर में सरकार ने बहुत ही क्लियर हाउसिंग के ऊपर, स्ट्रक्चर के ऊपर काम करने की बात की है, गांव-गांव तक रियल एस्टेट को, रियलिटी को इंप्रूव करने की बात की है। यहाँ पे भी एक बहुत ही बढ़िया आपको अपवर्ड मूव दिखाई दे रही है। तो budget को बाजार ने वेलकम किया है जैसा कि हम सब कर रहे हैं। और गाइस फार्मा, फार्मा के बिना क्या हो सकता है guys? Pharma, look at this pharma guys, look at this pharma, beautifully दो परसेंट के आसपास फार्मा चला है हमारा, और फार्मा के स्टॉक्स में भी बहुत अच्छी तेजी देखने को मिली। Look at this bull run, look at this bull run. मैंने आपको कहा था, मैंने सुबह मैसेज भी आप लोगों को कहा था कि अगर सत्रह हजार पांच सौ छप्पन के ऊपर बाजार बंद होता है तो यहां से एक अपवर्ड मूवमेंट, अप ट्रेंड की शुरुआत हो सकती है। वर्स्ट केस में सत्रह हजार चार सौ चौबीस हमारा स्टॉप लॉस रहेगा पूरे महीने के लिए। सत्रह हजार चार सौ चौबीस के नीचे ही हम डाउनफॉल देखेंगे गाइस, उसके नीचे नहीं होगा। सत्रह हजार चार सौ चौबीस एक साइकोलॉजिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है आने वाले पूरे महीने के लिए। और जैसी मेरी थ्योरी कहती है, जैसा मेरा एक्सपीरियंस कहता है, एक महीने तक हम पिछले एक महीने से थोड़ा सा साइडवेज मार्केट में थे, थोड़ा सा खराब मार्केट में थे। तो क्या इस budget को अब होगा क्या? देखिए, इस budget को बहुत सारे एनालिस्ट पढ़ेंगे, समझेंगे, देखेंगे किस सेक्टर के लिए सरकार ने क्या कहा, उसके ऊपर ब्रेनस्टॉर्मिंग होगी, अपनी अपनी रिसर्च की टीम बैठेंगी, उनके स्टॉक्स आइडेंटिफाई किए जाएंगे, किस किस स्टॉक्स को डायरेक्ट बेनिफिट यहां से दिखाई देता है, किस किस स्टॉक्स को इनडायरेक्ट बेनिफिट यहां से दिखाई देता है, फिर ब्रेनस्टॉर्मिंग होगी। अगले एक महीने के लिए बाजार में यहां पे एक रन आने वाला है, एक तेजी रहने वाली है। बट सभी चीजों के लिए सत्रह हजार चार सौ चौबीस को एक बेस सपोर्ट रखिएगा, उसके नीचे जो मेजर सपोर्ट बनेगा वो सत्रह हजार का ही बनेगा, उसके नीचे बाजार फ्री फॉल करेगा, फ्री फॉल प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। बट अगर ये लेवल्स इंटैक्ट रहते हैं इस पूरे महीने के लिए तो we are heading towards new bull run या we are heading towards new bullish movement in the Nifty. हाँ, ऑफ कोर्स पुल बैक के पुल बैक्स पे आप ट्रेड कीजिएगा अगर आपके हाथ से कोई रैली मिस कर जाती है। गाइस पुल बैक के ऊपर और एक टेक्निकल एनालिसिस की कुछ वीडियोस आपके लिए बना रहा हूं जो आपको बहुत ही पसंद आएंगी। गाइस चैनल पे बने रहने के लिए आपको बेल नोटिफिकेशन प्रेस करना ही होगा, सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा आपने, ताकि सभी आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस, टेक्निकल एनालिसिस की बहुत सारा ज्ञान आपको देने वाला हूं, आप मुझसे जुड़े रहें गाइस। चलिए देखते हैं निफ्टी के अब सपोर्ट लेवल क्या हो सकते हैं, अपने अगले हथियार को उठा लेते हैं और आपसे डिस्कस करते हैं कि नेक्स्ट कौन से लेवल हो सकते हैं। चलिए निफ्टी के और bank nifty के लेवल आपको देखे जा रहा हूं, तो नोट कर लीजिएगा। हमारा निफ्टी का जो Nifty if we are talking about सत्रह हजार चार सौ चौबीस मेजर लेवल है, सत्रह हजार चार सौ चौबीस उसके ऊपर बाजार है, इसके ऊपर में हमारा सत्रह हजार पांच सौ छप्पन हमारा लेवल है। अब इसके ऊपर सत्रह हजार छह सौ के आसपास बाजार गया है, जब तक 689, 690 के ऊपर बाजार क्लोज नहीं होगा उसके ऊपर फर्दर तेजी नहीं आएगी। और एक्सट्रीम जो इस महीने के लिए हमारा जो ऊपर का टारगेट होगा 17,822 के आसपास का होगा। 17,424 अगर बाजार तोड़ देता है तो नीचे के लेवल क्या हो सकते हैं वो समझ लेते हैं। इसके नीचे फिर 17,292 हमारा एक सपोर्ट जोन का काम करने वाला है, 17,161 उसके नीचे एक सपोर्ट रहने वाला है, 17,030। मैं अपने लेवल से कभी भी नहीं हटता हूं गाइस, जो लेवल मेरे पहले होते हैं वही लेवल मेरे बाद में भी रहते हैं। These are the levels for Nifty for complete month. इनको आप नोट डाउन कीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप कभी भी इनसे इनको मिस ना कर सकें। और मेरा bank nifty को लेके जो एनालिसिस था वो भी बहुत ही सही जा रहा है गाइस। और bank nifty का जो हमारा क्रूशियल पॉइंट जो रहेगा, जो, जो पिवट रहेगा बेसिकली 38,500 के आसपास bank nifty निकल गई है, तो 38,500 के आसपास में अगर bank nifty हमारी चली गई है तो यहाँ पे सपोर्ट हमारा क्या बन जाता है गाइस। तो 38,500 के आसपास आके bank nifty की हम बात कर रहे हैं, नोट कर लीजिएगा प्लीज, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगर आपको पूरे महीने इनके आसपास ट्रेड करना है तो 38,416, this would be key level. 416 के नीचे ही bank nifty गिरेगी तो लेवल खराब होंगे, और इससे नीचे बाजार अगर चलता है तो 38,220, 38,025 और लास्ट सपोर्ट रहेगा इस महीने के लिए 37,830। इसके नीचे ही मंदी की शुरुआत होगी। और ऊपर में बाजार चलता है तो 38,612 एक नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहने वाला है, उसके ऊपर हमारा टारगेट रहेगा इस पूरे महीने के लिए 38,809 रुपए का। और उसके बाद हम लेंगे 39,000 रुपए के लिए एक अपसाइड के। तो these are the up trend targets and these are the down trend targets for the complete month. I hope ये वीडियो पसंद आएगी गाइस, और अपना ट्रेड लेने से पहले अपनी एनालिसिस कर लीजिएगा, क्योंकि ये मेरी एनालिसिस है, ये मेरी स्टडी है, मुझे अच्छी लगी आपको दे रहा हूं, आपको अच्छी लगती है इसलिए आपको दे रहा हूं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और पुराने हैं तो सभी वीडियोस को देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, मुझे भी मोटिवेट कीजिए ताकि मैं भी आपको मोटिवेट कर सकूं। चलिए गाइस, मिलते हैं फिर किसी नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद।